नागरिकता संशोधन कानून के विरोध को लेकर दिल्ली और बंगाल में हिंसा थमने का नाम नहीं ले रहा। मंगलवार को दिल्ली के जाफराबाद में प्रदर्शनकारियों ने दो बसों सहित कई वाहनों में तोड़फोड़ की, मोटरसाइकिलों को आग के हवाले कर दिया। उपद्रवियों ने एक मोबाइल शौचालय को भी आग लगा दिया। उपद्रवी यही नहीं रुके, यहां तक कि वो घटनास्थल पर लगे सी सी टी वी कैमरे और एक एल ई डी को भी ले गए। घटना में करीब बाईस लोग जख्मी बताए जा रहे हैं, जिनमें बारह पुलिसकर्मी शामिल हैं। पुलिस ने पत्थर चलाने के आरोप में पांच युवकों को हिरासत में लिया है। वहीं बंगाल में हावड़ा का मानिकपुर इलाका रण क्षेत्र में तब्दील हो गया। प्रदर्शनकारियों को नियंत्रित करने पहुंची पुलिस को लक्ष्य कर बम फेंके गए, जिसमें हावड़ा के डी एस पी समेत तीन पुलिसकर्मी जख्मी हो गए। उपद्रवियों ने जगह जगह ट्रेनें भी रोकी। उधर सी ए ए के विरोध को लेकर उत्तर प्रदेश सरकार ने बेहद सख्त रुख अपनाया है। मऊ और लखनऊ समेत अन्य जिलों में पुलिस ने अब तक एक सौ तेरह आरोपितों को गिरफ्तार किया, जिनमें अट्ठाईस मऊ से पकड़े गए हैं। अलग अलग जिलों में अट्ठारह मुकदमे दर्ज किए गए, जिनमें वीडियो फुटेज के आधार पर अन्य आरोपितों को चिन्हित किया जा रहा है। इस बीच मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने जामिया और ए एम यू के घटनाओं पर विश्वविद्यालय प्रशासन से रिपोर्ट तलब की है। जामिया मिलिया और जाफराबाद में हुए हिंसक प्रदर्शन के संबंध में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने मंगलवार को कहा कि उन्होंने शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए दिल्ली पुलिस को निर्देश दिया है। वहीं कांग्रेस के पूर्व विधायक चौधरी मतीन अहमद ने नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ मंगलवार को दिल्ली के जाफराबाद में दिन में करीब एक बजे रैली का आयोजन किया था। इसके लिए उन्होंने अनुमति भी ले ली थी, इसलिए कुछ पुलिसकर्मी रैली की सुरक्षा में लगे थे। इस बीच पता चला कि जाफराबाद थाने के बाहर प्रदर्शन शुरू हो गया। करीब एक से डेढ़ बजे तक यह शांतिपूर्ण प्रदर्शन चलता रहा। डेढ़ बजे जैसे ही प्रदर्शनकारी हटने लगे, तभी कुछ उपद्रवियों ने पास में खड़ी एक क्लस्टर और एक निजी बस में तोड़फोड़ शुरू कर दी। कुछ लोगों ने पुलिस की तरफ पत्थर फेंकने भी शुरू कर दिए। पुलिस को इसकी आशंका नहीं थी, इस वजह से पुलिस बल भी मौके पर कम थी। पथराव की सूचना मिलते ही अतिरिक्त पुलिस बल को भी मौके पर भेजा गया, लेकिन तब तक भीड़ हिंसक हो चुकी थी। इस बीच सीलमपुर पुलिस चौकी में घुसकर भीड़ ने तोड़फोड़ शुरू कर दी। पुलिस ने भीड़ को रोकने के लिए लाठीचार्ज किया तो welcome और जनता कॉलोनी में छतों पर से लोग ईंट के टुकड़े फेंकने लगे। रिजर्व पुलिस बल के मौके पर पहुंचने के बाद पुलिस ने आंसू गैस के गोले छोड़ने के साथ ही लाठीचार्ज करके प्रदर्शनकारियों को काबू किया।
दिल्ली में हुए निर्भया कांड के चार दोषियों में से एक अक्षय की पुनर्विचार याचिका पर उच्चतम न्यायालय आज यानी बुधवार को सुनवाई करेगा, इसलिए आज का दिन बड़ा माना जा रहा है। मुख्य न्यायाधीश एस ए बोबड़े ने कहा कि नई संविधान पीठ मामले की सुनवाई करेगी। दोषी अक्षय के वकील ने कहा कि यह मामला राजनीति और मीडिया के दबाव से प्रभावित हो रहा है और दोषी के साथ घोर अन्याय हो चुका है। अक्षय ने दया का अनुरोध करते हुए दलील दी थी कि वैसे भी दिल्ली में बढ़ते प्रदूषण के कारण जीवन छोटा होता जा रहा है। शीर्ष अदालत ने पिछले साल नौ जुलाई को इस मामले के तीन दोषियों मुकेश, पवन और विनय की पुनर्विचार याचिका यह कहते हुए खारिज कर दी थी कि इनमें दो हज़ार सत्रह के फैसले पर पुनर्विचार का कोई आधार नहीं है। दोषी अक्षय की पुनर्विचार याचिका पर जस्टिस भानुमति की अध्यक्षता वाली नई बेंच बुधवार सुबह साढ़े दस बजे सुनवाई करेगी। बेंच के अन्य सदस्य जस्टिस अशोक भूषण और जस्टिस बोपन्ना हैं। मामले में मंगलवार को सुनवाई होनी थी, लेकिन chief justice S A Bobde ने खुद को बेंच से अलग कर लिया। इस वजह से सुनवाई को टालना पड़ा। चीफ जस्टिस ने कहा कि उनके एक रिश्तेदार इस मामले में पीड़ित की मां की ओर से पहले पेश हो चुके हैं और ऐसी स्थिति में उचित होगा कि नई पीठ पुनर्विचार याचिका पर विचार करे। बता दें कि मंगलवार को मुख्य न्यायाधीश S A Bobde, justice R Banumathi और अशोक भूषण की पीठ ने पुनर्विचार याचिका पर सुनवाई की। सुनवाई के दौरान जस्टिस बोबड़े ने इस केस से खुद को अलग करने के साथ एक नई पीठ का गठन किया। उत्तर भारत के पहाड़ों पर हुई बर्फबारी और बारिश के बाद पूरा उत्तर भारत बर्फीली हवाओं के चपेट में है। दिल्ली में मंगलवार को ठंड ने बाईस साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया। यहां मंगलवार को अधिकतम तापमान सामान्य से दस डिग्री कम बारह दशमलव दो डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। बता दें कि इससे पूर्व अट्ठाईस दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे को अधिकतम तापमान ग्यारह दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया था, जबकि न्यूनतम तापमान सामान्य से दो डिग्री अधिक दस दशमलव चार डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। वहीं उत्तराखंड, हिमाचल और जम्मू कश्मीर जैसे पहाड़ी राज्यों में ही नहीं, कई अन्य राज्यों में भी बर्फ गिरी है। हैरत की बात है कि इनमें राजस्थान के माउंट आबू में मंगलवार को बर्फ की परत बिछ गई। प्रदेश में नैनीताल जिले का मुक्तेश्वर सबसे ठंडा रहा। यहां न्यूनतम तापमान अठारह डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। राज्य मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक प्रदेश में आने वाले दिनों में शीतलहर का प्रकोप बना रहेगा। वहीं बर्फबारी के चलते सैलानियों के लिए औली तक पहुंचना भी मुश्किल हो गया है। वहीं दूसरी ओर हिमाचल के कुल्लू, लाहौल और किन्नौर में हिमस्खलन की चेतावनी जारी कर दी गई है। वहीं हिमाचल प्रदेश में पिछले चौबीस घंटे के दौरान बर्फ के कारण दो लोगों की मौत की खबर भी सामने आ रही है, जबकि एक व्यक्ति ग्लेशियर की चपेट में आने से घायल हो गया। इसके अलावा कश्मीर में रात के तापमान में गिरावट जारी है। गुलमर्ग का तापमान माइनस ग्यारह डिग्री रहा। वहीं श्रीनगर का तापमान भी माइनस तीन दशमलव सात डिग्री तक पहुंच गया। पश्चिमी विक्षोभ के बाद हुई बारिश और भारी बर्फबारी के बाद राजस्थान में शीतलहर का असर बढ़ गया है।
सोमवार रात से शुरू होने वाली शीतलहर का असर अगले दिन तक बना हुआ है। वहीं माउंट आबू में भी सर्दी का सितम देखने को मिला और न्यूनतम तापमान जमाव बिंदु के नज़दीक पहुंच गया। इससे शहर के मैदानी इलाकों एवं कारों की छतों पर बर्फ की परत देखने को मिली। माकपा के महासचिव सीताराम येचुरी ने प्रधानमंत्री narendra modi के मन में हमेशा पाकिस्तान का ही विचार रहने का आरोप लगाते हुए ये पूछा है कि मोदी के मन में पाकिस्तान ही क्यों सवार रहता है। येचुरी ने मोदी द्वारा कांग्रेस सहित अन्य विपक्षी दलों को पाकिस्तान के सभी नागरिकों को भारतीय नागरिकता देने की चुनौती के जवाब में मंगलवार को ट्वीट कर कहा, मोदी हमेशा पाकिस्तान को नसीहत देते रहते हैं, लेकिन अभी मुद्दा भारत का है, पाकिस्तान का नहीं। उनके मन में हमेशा पाकिस्तान ही क्यों रहता है, जिसके कारण वो हमेशा हमारे देश को उसके सांचे में ढालने की कोशिश करते रहते हैं। उल्लेखनीय है कि मोदी ने मंगलवार को झारखंड में एक चुनावी सभा में कांग्रेस और उसके मित्र दलों पर विवादित संशोधित नागरिकता कानून के बारे में झूठ फैलाने का आरोप लगाते हुए विपक्षी दलों को चुनौती दी थी कि क्या वे सभी पाकिस्तानियों को भारतीय नागरिकता देने की घोषणा करेंगे। येचुरी ने कहा कि संशोधित नागरिकता कानून में धर्म के आधार पर नागरिकता देने का प्रावधान है, जो कि भारतीय संविधान के विरुद्ध है। उन्होंने एक अन्य ट्वीट में गृह मंत्री अमित शाह के भाषण का वीडियो साझा करते हुए कहा कि मोदी को अपनी सरकार के गृह मंत्री को भी सुनना चाहिए, जो विभाजनकारी नागरिकता कानून और राष्ट्रीय नागरिक पंजीकरण को एक दूसरे से जोड़ रहे हैं। इस वीडियो में शाह नागरिकता कानून और एन आर सी के बारे में भाषण दे रहे हैं। येचुरी ने कहा कि देश के लोग इस वीडियो के माध्यम से इस सच्चाई को अब साफ तौर पर देख सकते हैं। नागरिकता कानून के खिलाफ बीते कुछ दिनों से देश के विभिन्न इलाकों में प्रदर्शन जारी है। जामिया मिल्लिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी समेत कई यूनिवर्सिटी में नागरिकता कानून के खिलाफ जबरदस्त विरोध देखने को मिल रहा है। नागरिकता कानून में संशोधन के खिलाफ मद्रास विश्वविद्यालय के छात्रों के एक वर्ग ने मंगलवार को दूसरे दिन भी मद्रास विश्वविद्यालय परिसर में अपना विरोध प्रदर्शन जारी रखा। मगर यहां तनातनी की स्थिति तब बन गई जब पुलिस यूनिवर्सिटी परिसर में प्रवेश कर गई। दरअसल मंगलवार को पुलिस मद्रास यूनिवर्सिटी के कैंपस में घुस गई, जहां करीब अस्सी छात्र जामिया मिल्लिया यूनिवर्सिटी और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में हुई हिंसा और नागरिकता कानून के खिलाफ अपना विरोध प्रदर्शन कर रहे थे। गौरतलब है कि विभिन्न विश्वविद्यालयों में छात्र निकायों ने गुरुवार को पूरे देश में विरोध प्रदर्शन का आह्वान किया है। परिसर में प्रवेश करने वाले पुलिसकर्मियों ने कहा कि वे छात्रों की सुरक्षा के लिए हैं, जबकि प्रदर्शनकारियों ने आरोप लगाया कि दो छात्रों को पुलिस ने उठा लिया। पुलिस सूत्रों ने बताया कि संबद्ध कॉलेज के छात्रों को विश्वविद्यालय के मरीना परिसर में प्रदर्शन में शामिल होने के लिए उकसाने को लेकर दो छात्रों को पूछताछ के लिए बुलाया गया है।
लगभग पचास प्रदर्शनकारी छात्रों के अनुसार विश्वविद्यालय ने दो जनवरी तक अवकाश घोषित कर दिया है। मिली जानकारी के अनुसार एक छात्र ने बताया कि तेईस दिसंबर तक की छुट्टी घोषित कर दी गई। विश्वविद्यालय को वैसे भी क्रिसमस की छुट्टियों के लिए चौबीस दिसंबर से दो जनवरी तक बंद करना है। तेईस दिसंबर तक छुट्टी की घोषणा करना केवल हमारे विरोध को रोकने के लिए है। समन्वयक ने दावा किया कि दोनों छात्र पुलिस की हिरासत में हैं। वहीं एक वरिष्ठ पुलिस अधिकारी ने परिसर में पत्रकारों से कहा कि उनका कैंपस से छात्रों को जबरन हटाने का कोई इरादा नहीं था। उन्होंने कहा, हम यहाँ विश्वविद्यालय प्रशासन की ओर से आए हैं और छात्रों की सुरक्षा के लिए हैं। ये पूछे जाने पर कि क्या दो छात्रों को हिरासत में लिया गया है, अधिकारी ने कहा, जब किसी को पूछताछ के लिए बुलाया जाता है तो आप इसे गिरफ्तारी या हिरासत नहीं कह सकते। मरीना तट के निकट सामने स्थित विशाल परिसर में प्रदर्शन कर रहे छात्रों ने इंकलाब जिंदाबाद और छात्र एकता जिंदाबाद के नारे भी लगाए। छात्रों ने नागरिकता अधिनियम में संशोधन को वापस लेने की मांग की और इसके खिलाफ नारे लगाए।